फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आज के इस वीडियो में बात करते हैं पित्त की थैली में जो पथरी बनती है, कारण क्या है उसका, और कब सर्जरी करवाएँ और कब मेडिसिन से इलाज हो सकता है, और क्या करें कि पित्त की जो थैली है उसमें पथरी न बने। पूरी बात समझते हैं, वीडियो अंत तक देखिए। तो देखिए, जो लीवर है ना, दाहिनी तरफ पाया जाता है। इसी लीवर में बनता क्या है? बाइल। लीवर शरीर का प्रोसेसर है। बाइल, क्रिएटिनिन, कोलेस्ट्रॉल, यूरिया सब लीवर बनाता है। तो ये पसलियों के जस्ट नीचे, जो दाईं पसलियां उसके जस्ट नीचे पाया जाता है लीवर, और वही लीवर बनाता है बाइल, और वो बाइल आके इकट्ठा रहता है पित्त की थैली में। हाँ, तो देखिए, जो पित्त की थैली है इसमें बाइल ही नहीं, कोलेस्ट्रॉल भी आके इकट्ठा रहता है। तो बाइल और कोलेस्ट्रॉल दोनों आके इकट्ठा रहते हैं पित्त की थैली में। तो बाइल और कोलेस्ट्रॉल बनाया लीवर आके इसमें स्टोर रहेगा। जब भी आप फूड सप्लीमेंट खाते हैं तो पहले फूड सप्लीमेंट कहाँ पे आएगा? पेट में आएगा, स्टमक में आएगा, और स्टमक में डाइजेशन होगा। उसके बाद फूड सप्लीमेंट आगे जाएगा आंत में, इंटेस्टाइन में। तो यहाँ से जब फूड सप्लीमेंट इधर जाता है तो जो पेट है ना, उसका जो पीएच है वो 1.8 से 2.0 तक है। यानी कैसा पीएच है? अम्लीय। तो अम्लीय पीएच है। तो यहाँ का जितना भी फूड सप्लीमेंट जब आता है तो यहाँ का कंटेंट पीएच कैसा है? एसिडिक है। इसलिए कभी कभार डकार आती है। तो देखिए, खट्टी खट्टी डकार इसलिए आती है कि एसिड ऊपर जाता है, एसिड रिफ्लक्स करता है। तो यहाँ से जब फूड सप्लीमेंट इधर जाता है तो यहाँ से बाइल निकल के इसमें मिलता रहता है, ताकि इधर कैसा हो जाए, इधर वाला जो न्यूट्रलाइजेशन हो जाए, न्यूट्रल हो जाए, उदासीन हो जाए। अगर आपसे कोई एक लाइन में पूछता है कि बाइल का काम क्या है, तो बाइल का काम क्या है? इमल्सिफिकेशन बोलते हैं मेडिकल टर्म में। इमल्सिफिकेशन मतलब सरफेस एरिया बढ़ाना और वो जो फूड सप्लीमेंट एसिडिक है उसको न्यूट्रलाइजेशन करना। तो इसी पूरे प्रोसेस को शॉर्ट में समझ लीजिए कि इमल्सिफिकेशन बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरह से फूड सप्लीमेंट इधर ऐसे आता रहता है ना। तो फूड सप्लीमेंट इधर ऐसे आता रहता है। तो बाइल और कोलेस्ट्रॉल का ratio one ratio twenty five होता है।
यानी जो इधर आता है उसमें जो मिलावट होती है बाइल और कोलेस्ट्रॉल की, बाइल वन पोर्शन होता है, कोलेस्ट्रॉल कितना पोर्शन होता है, पच्चीस पोर्शन। तो बाइल और कोलेस्ट्रॉल का ratio one ratio twenty five है, वन रेशियो ट्वेंटी फाइव है, तब स्वस्थ कंडीशन है, नॉर्मल है। जब भी बाइल और कोलेस्ट्रॉल का रेशियो वन रेशियो ट्वेंटी फाइव से कम होगा या फिर ज़्यादा होगा, दोनों स्थिति में क्या बनेगा, पथरी बनेगी। यानी पित्त की थैली में पथरी तब बनती है जब बाइल और कोलेस्ट्रॉल का रेशियो वन रेशियो ट्वेंटी फाइव से या तो कम हो जाए या तो ज़्यादा हो जाए। तो जब भी अव्यवस्था उत्पन्न होगी तब पित्त की थैली में क्या बन जाएगी, पथरी बन जाएगी। अब पथरी कुछ लोगों को सिंगल बनती है और कुछ लोगों को मल्टीपल बनती है, ढेर सारी बन जाती हैं। तो देखिए, पित्त की थैली में जो पथरी बनती है उसको निकलने की संभावना कम हो जाती है तब जब पथरी का जो साइज है वो चार एम एम से ज़्यादा हो जाए, क्योंकि ये जो पित्त की थैली है छोटी सी है और इसमें से जो नली आके इसमें मिलती है उसका डायमीटर, व्यास या मोटाई यूँ समझ लीजिए कि चार एम एम है। तो यहाँ से कोई भी मटेरियल आएगा तो उसका व्यास जो है, साइज जो है चार एम एम की होगी तभी तो पास होगा। और अगर चार एम एम से ज़्यादा है, आठ दस बारह, कुछ लोग बोलते हैं बीस एम एम की पथरी है, कौन सी दवा लें, कुछ नहीं होगा। चार छः दस बारह पंद्रह एम एम की पथरी है तो उसका इलाज दवा से बहुत कम संभावना है। जितनी बड़ी पथरी चार एम एम से जितनी बड़ी साइज उसकी, दवा से इलाज की संभावना उतनी कम होती जाती है। जैसे चार एम एम से छोटा है तो संभावना बनती है कि निकल जाए, लेकिन फोर एम एम से जितना ज़्यादा है ना, जितना ज़्यादा होगा उसको निकलने की संभावना उतना कितने हो जाएगी, कम हो जाएगी ना। तो जैसे ये चार एम एम का है, पाँच एम एम, आठ एम एम, पंद्रह एम एम, तो जितना दूर है ना, जितनी बड़ी है निकलने की संभावना उतनी कम हो जाती है। तो इस तरह से आप समझ लीजिए कि इसका जो डायमीटर है चार ही एम एम का तो है, तो अगर दरवाज़ा चार एम एम का है तो उससे जो आदमी निकलेगा वो चार एम एम का निकल सकता है, तीन एम एम का, दो एम एम का निकल सकता है। अब इसे आठ एम एम का तो निकल नहीं सकता। तो यही व्यवस्था है। कई लोग फ़ोन करके पूछते रहते हैं कि मेरी जो पथरी है सत्रह एम एम की है, अठारह एम एम की है, बारह एम एम की है, पंद्रह एम एम की है, तो कौन सी दवा लें? दवा से कुछ नहीं होने वाला है।
तो उसका इलाज बस दो ही है कि एक लिथोट्रिप्सी होता है, जिसे तोड़ के तोड़ देते हैं तो फिर निकल जाता है, या फिर GALBALDDER को रिमूव करना। पित्त की जो थैली है उसमें पथरी ना बने उसके लिए दिनचर्या को संतुलित रखना पड़ेगा। खाने पीने सोने जगने का टाइम निर्धारित रहेगा, निर्धारित कर लीजिए तो उससे बॉडी के अंदर फिजियोलॉजिकल प्रोसेस ठीक से चलेंगे तो कोई भी अव्यवस्था उत्पन्न नहीं होगी। रही बात पित्त की थैली की जो पथरी है उससे बचने के लिए आप कुछ घरेलू उपाय मैनेज कर सकते हैं। कुछ करना नहीं है विशेष। रात को जब भी लेटें भोजन के बाद तो पहली बार फर्स्ट टाइम बाईं करवट लेटें ताकि दाहिना वाला पोर्शन ऊपर रहे। दाहिना वाला पोर्शन मतलब लीवर वाला पोर्शन ऊपर रहे और बायां वाला जो पोर्शन बेड पे रहे। तो एक करवट लेटें तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि इससे पूरा का पूरा बाइल निकल के इसमें आ जाएगा, तो बाइल यहाँ पर रुकेगा नहीं। जब रुकेगा नहीं तब भी पथरी बनने की संभावना कम होगी। कभी कभार होता है क्या है कि यहाँ पे रुक जाता है, बाइल रुका रहेगा, कुछ टाइम तक रुका रहता है तो भी बाइल स्टेटिस बोलते हैं, स्टेसिस, उस वजह से भी पथरी बनती है। तो देखिए करना क्या है, रात में भोजन के बाद सर्वप्रथम बाईं करवट लेटें ताकि दाहिना वाला करवट ऊपर रहे, और वजन अधिक है तो वजन कम करें। जिन जिनका भी वजन ज़्यादा है, हैवी वेट है, वो वजन कम करें और अपच का इलाज कराएं। अगर इनडाइजेशन फ्रिक्वेंट हो जा रहा है तो उसका इलाज करवाएं। और पथरी किन में बनने की संभावना ज़्यादा होती है तो इस तरह से इसके लिए फाइव एफ है, पाँच एफ उसके लिए इन्वेंट किए गए हैं। तो एफ एफ जो भी फाइव एफ हैं, fair, fat, fertile, flatulent, forty to fifty years age. देखिए fair, fat, fertile, female, forty to fifty year, इन लोगों में पथरी बनने की संभावना ज़्यादा है। तो ये लोग खास तौर से ये सब करें तो जो पथरी है उसको बनने से रोका जा सकता है। GALBLADDER के रिमूव कर देने से भी शरीर में दिक्कतें आती रहती हैं, क्योंकि सोचिए अगर मान लीजिए आपने GALBLADDER को रिमूव कर दिया तो शरीर में GALBLADDER का काम करेगा कौन?
नहीं कर हो पाएगा ठीक से, तो दिक्कत आती है। लोग बोलते हैं कि GALBLADDER निकलवा देने से कुछ हो, शरीर में कोई एडवर्स इम्पैक्ट नहीं आता है, ज़रूर आएगा, क्योंकि GALBLADDER का काम कौन करेगा फिर। तो इस तरह से आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो बात समझ में आ रही होगी, तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स को शेयर करें, ताकि हम लोग जानकारी एक दूसरे को बता सकें और बीमार होने की जो संभावना है उसको कम कर सकें। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।